दोजार चोदा जब लोगसभा चुना हुआ था तो कोई नहीं जानता था कि बनारस इतनी हॉट चीठोगी कि पुरे विश्व में डंका बज जाएगा 2019 का लोगसभा चुनाओ भी नज़दीक आने वाला है और ये सीट 2014 से भी ज्यादा होट होने वाली है क्योंकि प्रियंका गांधी अब राजनीती में कूच चुकी है हो सकता है कि प्रियंका जब बनारस से लड़ें तो यहाँ पर लड़ाई बहुत ही दिल्चस्ट होने वाली है ये तो भविशे के गर्त में है कि प्रियंका गांधी चुनाओ लड़ेंगी की नहीं लेकिन राजनीती पर असर इनका जरूर पड़ेगा और वो असर क्या होगा ये आने वाला वक्त बताएगा फिलाल हम इस समय जयापूर गाउं में है जो पीम मोदी का गोद लिया हुआ है हम बात करेंगे यहां के लोगों से जानेंगे कि उनकी क्या सोच है क्या राय है प्रियंका गांधी राजनीती में आ गई है वो यहां से लड़ेंगी तो कितना बिजेपी को नुक्सान होगा या कॉंग्रेस को कितना फैदा होगा अब बात करते हैं इसलिए कि राजनीत में रही नहीं है प्रियंका बढ़ेरा रही है आज गांधी हो गए है तो फिर उनका राजनीत में कोई हमारे समिक्रण ही नहीं बनता है जो कागरेस जैसे पहले थी वो ऐसे ही रह जाएगी थोड़ा बहुत उच्छार आजा कहीं न कहीं लेकिन हमारे गाव में से बिल्पुल नहीं आएगा जू आपका नम आपको नाम जैसवर्मा क्या मानते हैं अपरियंका गांधी राजनीति में और रहे हैं इतना फाइदा होगा बाकी में आपका नाम राजेस कुमर्सी और्रजेस Woah AM आपको नाम इस फाइदा व्याय नोजवानों के लिए बेदना है नोजवानों का जो हम लोगों ने सुचा था जी प्रदान मंत्री जी आए कि नोजवानों को मंच दिवी करते हैं प्री मेरे भाई बहनों लेकिन भाई बहनों के सांथ बढ़ान नयाय कि यह जैसे मैं रोजगार के लिए कर बता रहा हूं आप से जैसे आज हमारे उत्त्र प्रदेश में कम से कम साड़े 17,00000 नोजवान भाई बहन बेरोजगार प्रदेश जिनको को निकाल दिया गया जैसे में 1,75,000 सिच्छा मीर, 1,17,000 सिच्छा प्रेरग, 1,90,000 उन्य देशक, हमारे सिच्छा प्रेरग जो निकाल दिये गया है, उनको 40 महीने से बेतन नहीं दिया गया है, ठीक है आपकी बेवस्था बंद कर दी गई, लेकिन उनका मान दे कौन देगा, इसका सुथ कभी माननी मोदी जी ने नहीं लिया, यह जो हमारे उत्तर प्रदेश के क्या नौजवान नहीं है, यह हमारे उत्तर प्रदेश के नागरिक नहीं है, जिनका आशू नहीं एकदम खून बन गया है, इनका रोजी रोटी बंद हो गया है, तो इसलिए ए बेदना जो है कहीं न कहीं जाकर दिक् कि शूध ली होती तो बिजेपी की सरकार क्यों बनती है यह उतु है आंग्रेश ने नहीं लिया लेकिन हम लोग नौजवान हफारा जो सोच है उन नौजवान लोटा प्रसंद करेंगे कोई पार्टी नहीं पसंद करेंगे तया आप गाउं के प्रधान है आपकी क्या सोच है सत्ता पक्ष के विपक्ष में हमेशा जनता की सोच रहती है और चुकि इस लोग तंत में एक पध्धत है कि इस लोग तंत में जनता की आवाज को सरकार तक पहुतिनी चाहिए यहाँ पर बेरोजगारी की जो समस्या हैं और शिक्षा मित्र हैं अनुदेशक हैं या तमाम नवकरिया पाए गए जो लोग है अगर उनको बेरोजगार कर दिया गया है तो यहाँ पर सवाल खड़ा होता है इसकी सची दिपोर्टिंग उचस्तर पर होकर करके इसका जिरा करन किसी चीज को पेन्नी रखने से सरकार के बिपक्ष में बात जाती है तो आज भी लोगों की सोच और चिंतन इस देश के स्वाशी प्रसार मंतिर मानी नर्जिन मोदी जी के प्रति है सान गूति है उनकी मानदार्य और मुष्टा का प्रतिपर लोगों के सामने है लेकिन नि प्रतिए अभी दो महिने का समय है अगर इसको सुधार आजा सकता है तो सुधार सकते हैं तो प्रतिए लगता है कि कॉंग्रेस को फायदा होगा या बीजेपी को नुफसान होगा या क्या वो राजीति पर से डालेंगी देखिए हमारे हां कांग्रेस बिदाफत में नहीं तो उस परिवार का क्योंकि प्रियंका गांदी नहीं नहीं आई है और उनके हाव भाबू भी अपने दादी से मिलता जूटा है तो प्रभातो कुछनकुछ जरू प्रणा राजनीत पर और मुख्य रूप से महिलाओं पर पढ़ना है महिलाओं जब आसू बहाती हैं तो मह से बरी चीज कि भारती जंदा पालिटी के उच्च नितित्व को जहां से एक नई घसा और दिशार दी जाती है अग्राइज करके निचने अस्तर तक सुधार करना चाहिए अभी दो तीन मेने का वक्त है अभी चाहिए तो इसमें सुधारात्मत कारिकर करके जंदा को अपन क्या मानते हैं प्रियंका गांधी में आ रही है कॉंग्रेस के तो फादा होगा या नहीं होगा तो आप प्रमोट करना चाहते हैं नहीं हम अभी इसको नहीं मानते हैं कि हम उनको करें अभी इस वगण रखे हैं यह हमको मजुगा आदि मिलना चाहिए तो आपको मतलब प्रियंका गांधी से यहां कॉंग्रेस से कोई उम्मीद है कि आपकी जो शिकायात है वह दूर हो सकते हैं पहले मुदी जीत में अब बाश्पा पर कोई असर पड़ेगा या कॉंग्रेस की बढ़तरी होगी है कि वह दूरे अब इसको अब इसको अब है कि अब इसको अब इसको ने एक बयान दिया था काफी विवादित रहा और काफी चर्चा में रहा यह बयान तो इस पर हम जानना चाहते हैं कि क्या प्रिंका गांधी कुंबे में जाएंगी पाप दोने के लिए देखे जो ससी ठरूर का बयान था तो गलत बयान था ओ तो भड़काव बयान था लेकिन वो गलत बोले ने इसका इनका सुध नहीं लिया जैसे सिच्छा प्रेराग सिच्छा मेत्र सिच्छा अनुदेशक आंगनवाडी इनको अगर ध्यान में समय रहते हुए नहीं देखे तो इस्तिती भयानक हो सकता है यह मैं दावे के साथ कह सकता हूँ अब कोई बड़े लीडर भी नहीं गये हैं जैसे रहुल गांदी और फिर कोई बड़ा लीडर हो में इसनान करने नहीं गया अभी तक अब वो और नहीं पार्टी वहां मैं नहीं कहना चाहूंगा कुछ इस दिसमें मैं अभी तो बोल सकता है चैलिए फिलाल प्रेंका गांड के राजनीती में आने से क्या असर पड़ेगा यहां पर ऐसा तो कुछ नहीं लग रहा है कि प्रेंका बढ़ रहा के आने से कुछ प्रभार डाला जाएगा लेकिन जो प्रधान मंत्री का जो रुत्बा बरकरार रहेगा लेकिन हम बीजेपी के कारकरता रहे हैं और 2014 में बीज क्यों मिटर दूर घटनाएं हुई मैं उस घटना में सामील भी नहीं रहा लेकिन 308 का मुझरिम बना कर आज हमें मतलब जाया गया है और लोग कहते हैं कि अगर यह फारवर्ड की बात रहती तो आज योगी सरकार इसको सुनती लेकिन आज आप OBC है इसलिए यह सुना नही पर यह समस्या नहीं सुनी गई तो हम अपने पूरे कमेटी के साथ दूसरी पार्टी जीसे बसपा या कोई भी पार्टी हम जॉइन कर सकते हैं और यह भी कहना चाहते हैं कि सबसे ज्यादा हमारे बूत पर सबसे ज्यादा ओटिं हुआ था प्रधान मंतरी के लिए वह किलुमिटर दूर हमारा घर है वाड नमर एक में मुझे बजाया गया है इस पर सरकार सुध ले क्योंकि बेगुना हो एक किसान व्यक्ति परसान हो रहा है कोट कचारी के चक्कर काट रहा है मेरा एक बच्चा विकलांग है जो पहला बच्चा है विकलांग है तो मैं यहीं कि एक असहा व्यक्ति को क्यों फसाया गया इस पर क्यों सरकारे सुध ले रही है पर सासन भी घर स उठा ले जा रही है तूं 308 के मुझरी मों प्रियंका के आने से कोई फायदा नहीं होगा जो मोदी जी का हमारे बारारसी के लोग और हमारे देश की जनता जो स्वागत कर रही हो करती रहेगी जो उनका सोच देश के प्रती और प्रदेश के प्रती बहुत ही अच्छा रहा है हम यहीं चाहते हैं कि जो राजनीतिक मुकद में आप पेपर के माध्यम से होता है कि राजनीतिक मुकद में वापस हो जाएंगे तो राजनीतिक मुकद में अभी तक वापस नहीं हुए तो हम कैसे कहें कि मतलब राजनीतिक मुकद में वापस हुए है तो हम आप लोगों को माध्यम से, न्यू चैनलों को माध्यम से चाहते हैं, कि आप लोग गुजारिस करें, कि जो व्यक्ति बेवजा का फसाया गया है, कोई जाब कर रहा है, वो भी आज घर पे बैठा है, कि आपके उपद हाराये लग गई है, आप भर पे रहोगे हम और भी बात करेंगे लोगों से, लेकिन वक्त हो गया है, छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद फिर आज़िर होंगे, पंचायत लाइव ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, आप देख रहे हैं पंचायत लाइव, हम इस समय वारारसी का जयापुर गाउं में हैं, यहां फे लोगों से बात कर रहे हैं, उनकी राय जान रहे हैं कि प्रियंका गांधी के राजनीती में आने से बीजेपी को नुकसान होगा या कॉ बीजेपी को नुकसान होगा, उनकी तो गीक हैं, नाम बता दीति ये, आप फ्रॉल लेट से हैं, राजो चु प्रियंका जी का आने से आने से इस पर फादा电ा होगा या विजेपी को नुकसान होगा, भी बाद रिधीत बीशान देंपना बदेखना पर रहे हैं, जैंक बिजेपी का लुंखान कहीं से नहीं हुआ है? चाहे क्रियंका जी हाँ चाहे कोई जी आए क्योंकि जो करके इन्होंने थाड़े-4 साल में दिखा दिया वो कोई करने वाला नहीं है अईशा प्रधान मंत्री ना तो बविश में पीछे कहीं नहीं था प्रियंका जी अगर्धी को कोंग्र्स कर रही है कहींने कहीं नहीं चेहरा बान देहिए सकते कुछ नहीं कर सकता है लेकिन अभी कुछ लोगों से बात हुई है उंका कहना है कि जमीने इस तर पे बिज़पी फेल रही है हैं अपनों ही लोगों से जो है नाराज्जी व्यक्त की जाती है और समय पर जो है देखें जब नजदीघ आगा नहीं तो आपको नाराज्जी कहीं नहीं ंदिखा जेगा कि मासत कुछ और लोग हैं उसे बात करते हैं अब कि अपना नाम बता देख आपका क्या मानना है प्रहिंका गांधी कर आने के बादि राजनीति में कश्छ फेर बदल होगा देंगे जैने से हमारे महूदीजी ने प्रियंका गांदी के आने से कोई असर नहीं पड़ने वाला है हमाँ साथ बुजुर्ग है नाम बता दीजे आप गांगे यह बताईए कि प्रियंका गांदी के आने से से राजनीती में कुछ फर्क पड़ेगा क्या मानते हैं युवा युवा चेहरा है युवा हो सकता आकर्शी तो उदर कुछ भी हो जो सरकार इतना ढंग से चलाई है आज तक कोई नहीं चला पाया सरकार ने क्या कि आपके लिए बहुत कुछ किया लाइट दिया पानी दिया घर दिया मकाम दिया बहुत कुछ दे दिया अब को लेकिन किसान अभी भी नाराज हैं अब है कुछ लोग नाराज है रहते हैं रहते हैं पर दुनिया अब अ сердे में सरकार से खुश है अां हम अपना नाम अर्ध SAY राजम्सिक्स जी क्या मानते हैं अ प्रिंका जिआ फिर बदल होगा निथन निकिने कुछ कॉंग्रेस के तरफ उनका रुजान हुआ है कि इतना बड़ा पॉलिटिकल बेग्राउंड तो उसे कुछ फाइदा हो सकते हैं इतना हम नहीं बता पाएंगे पर इपने गाउं को भी से हम बता सकते हैं कि हमारे हाँ अपने नाम बता दी जी क्या मानते हैं परिंका जी क्याने से क्या हो रहा है उनका प्रचार कर सकती है अब कर सकते हैं बेटर लेकिन युवा लोगों पर ध्यान नहीं दे रहे हैं और अधिक बेटर हो सकता है बड़ लेकिन हम प्रिंका गांधी क्याने से कोई फायदा नहीं होने वाला है न तो उनको होगा न तो कॉंग्रेस पार्टी न तो राहूल गांधी को होना है फिलाल बीजेपी से यहां के लोग तो काफी खुश हैं बीजेपी के काम से लोगों कहना है कि घर मकान विजली सब कुछ मिला है लिहाज इस गाउं में तो लोगों का मानगा है कि प्रिंका गांधी से कोई फायदा नहीं है और कोण बात करेंगे कि म जारे चार साल हुआ है कि अब बाकि वुद्र जाएगा अब पने लिए तो अपने आप पर सोचेंगे तो बहुत सारी कमिया है अब को क्या लगता है अपको क्या लगता है अपने लिए अपने लिए अपने नाम बता जी जाएगा अगया है कुछ फादा होगा कांगर्स को बीजेपी को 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 नुकसान यह थोड़ा सा जी एस्टी का असर पड़ा है इसको सोचना पड़ेगा इसको जी एस्टी को हटा देने चाहिए किसान गिसानों के किसान खुश हैं बीजेटी की लेकिन पिछले टीम राज्यों में हार हुई है लेकिन विदान सभा में कुछ गरबड़ी हुई है लेकिन लोग सभा में मोधी प्रदान मंत्री बने आपका क्या मानना है एक अगंदम मोधी जी आना ही चीह? मोधी जी को आना चीह हम लोग और आव और तो देख और पर गाऊं सब मुल्ग नहीं है और इनका बुराई उन्का बुराई करते हैं बहर जाकर का जै धकिस फिर सबको मालम परिवार बाद कर रही है बीजेपी से कुछ लोग नाराज भी सारे राजनीती कोई भी कितना गड़बंदव हैं सब यह सब परिवारी वाले हैं इनको नहीं चाहिए इसमें हम लोग खाली यह कहना है कि इनका बुर्याई करो तो यह अच्छा करेंगा अच्छे हैं अच्छे हैं मोदी जी का ही सब चलेगा और वहीं जीतान नहीं है अगर प्रिंगा कांजी बनारा से चुना लएक ही सब्सक्राइब कि मुधी हार जाएंगे क्रेरीं ४भ्डी होग थो देना हो रह जा जया है मोधी जाहां जञाएं तो कहां भाग कर जाएंगे अपना ये खोर में और चाहिए disc जंब अच्छा रहें तुस्त और आन ऑच्छा है है और सब गाउन पर दान अच्छा जए तो प्यांका गांदी और बनारा से चुन्या लड़ी आतो चीज़े नहीं पड़ेगा फिंका गांदी का मुदी जी यहां एतना पैसा क्रच कर देए जीज़ां तर एक इंपार के वारा आतों की सीट टूपर्म है और जादेंगर कर चीज़े है कि यहां कासी की जंता और किसी से उमीद नहीं सकती है और यहां किसी के भी आने से कुछ प्रहूने परेगा अब यहां कि अब एक चोटा सा ब्रेक लेंगे ब्रेक का वक्त हो गया है इसके बाद फिर आजी रोंगे तो चानेंगे कि प्रियंका गांधी की राजनीती में आने के बाद और दलों पे कितना असर पड़ेगा बिजेपी पे कितना असर पड़ेगा और बनारत से अगर वह च कि अब बाद अब का स्वागत पंचायत लाई में हम इससे में जयापूर में हैं बात करते हैं कि प्रियंका गांधी की राजनीती में कितना mówiąम रहा है प्रियंका गांधी का नया नया राजित म्याना जनता के लिए बहुत बड़ा योगदान नहीं है क्योंकि प्रियंका गांधी का योगदान जनता के लिए नहीं हुआ है और चुकि कांग्रेश चुना रहती है और बसपा सपामिल का गरबंधर से चुना रहती है तो इससे बीजेपी को फादा होना है। अगर प्रियंका गांधी का फुर्भाव ज्यादे बरेगा और ओटका डिवाइडेशन होगा। तो बीजेपी जितना सीटों से आगे जाना उससे अधिक सीतों से उत्तरपेस में आगे जाएगी। अब कर दो शीद पर था जहां से पमिठी वही से था यहां उनका सर गठबंदन वाले को पड़ेगा जो सपा पसपा का गठबंदन है उनको राजनीद में आने से उनका रसर पड़ेगा और तो बिजेपी पर नहीं पड़ेगा लेकिन सीट कम होगी यूपी में जो उनका बहत्तर सीट था ओ नहीं होगा वो सीट उनका वहीं 2019 में 50 के लगभग होगा यह असर पड़ेगा गठबंदन यहां डालेगा असर प्रियंका जी का बहुत नहीं है लेकिन सपा पसपा जो ग नहीं पाएगा यूपी में अपका क्या मनना है कितना राजनीती केरियर इंक रहा है अब यह हमको तो मालूम ही नहीं कि यह कब चुनाव लड़ी है और कम नहीं है इसे कोई पड़ने वाला में बीजेपी को तो कुछ भी नहीं है जो जो गोटाले का आरोख है वाटरा जी क के उपर उसका क्या असर पड़ेगा फिंक जी नहीं कर सकता लेकिन जो इनके मंत्री है जैसे हमारे गाउं को गोद लिए माननी मोदी जी ने यह जिम्मा सांसर्थ सीयार पाटिल जी को दिया गया सीयार पाटिल है कि सीयार पटेल है ओ है जी ओ नौसारी के सांसथ हैं उन्होंने हमारे गाउं का जिम्मा तो लिया लेकिन हमारे गाउं को ध्वस्त कर दिये हम आपको बताएं कि उन्होंने पहला काम हमारे गाउं में सड़क का किया ओ दस दिना में सारा सड़क ध्वस्त हो के चूर चूर हो गया उसके बाद हमारे प्रधान जी ने माननी लच्मड अचार जी से मिले जो कि हमारे यहां बीजेपी के मेल सी हैं उनके द्वारा तुरंट एक्षन लिया गया प्रधान जी के सहयोग से अत्तकाल सड़क बनाया गया उसको जे सीबी से जो पाटिल जी ने बनाया था तुरंट आणे कर दिया गया हटा कर उसके बाद दूसरा काम उन्होंने किया जलनिगम का पानी के लिए हमारे गाउं में ओकेवल पान दिन चला सारा पाईप धस्त हो गया सब फटके चूर हो गया उसके बाद उन्होंने सोचाले ले आए ओ गुजरास से लेकर प्रधान जी बताएं यह कितना ले आए ले आकर लगा दिये सबके दरवाजे पर बारी सोवा तुरंट बह गया ऐसा ले सोचाले उन्होंने बनाया था हां उसके बाद प्रधान जी के माध्यम से जो राज सरकार से बना सवचाले वह आज चल रहा है तब भी चला भी चला प्रांगण में खड़े हैं यहां है प्राथमिक विद्याले जयापूर में जितना आप चमक देख रहे हैं ग्राम सभा गाम निधी से है और इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि इसके लिए मैंने कई बार मीडिया से कहा लेकिन मोदी जी के जितने मंत्री हैं जैसे यूपी में योगी जी के मंत्री हैं इतना फ्रस्टाचार हो रहा है जो भरतिया कर रहे हैं इस भरतिया में इतना 50-60 कापी हमारे नायाले में है फर जी लड़का पाया 122 नंबर और उसका रिजल्ट आया 22 और बच्चे जब कोट में गए इस प्रकार की 500 कापी है लेकिन योगी जी ने केवल उन अधिकारियों को दस दिन के लिए सस्पेंट कर दिया फिर उनको बहाल कर दिया बताइए लड़के क्या करेंगे बच्चेओं का तो जो है कि जिनगी खतम हो गया तो यह भरस्टा चार योगी जी के जो मंत्री है कर रहे है जिसको जिम्मा दिया गया वह नहीं क्य ग्रामेंटों से बात करते हैं क्या थीकत है गाउं का विकास हुआ है उसके आप संकिष्ट है थो रहा है थोड़ा साथा कोड़ा कभी है जो है वहीं बस और क्या हो कुछ नहीं बदेखिए बाबा बताईए गाउं का विकास हुआ है का देखिए क्या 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 बदला बहुत कुछ बदल गया बाजी नहीं था फिनक ली पानी मिल गया और यहाँ आदा लाइट मिल गया आद नहीं था मकान मिल गया हमको बस ए committee साब ससे क्या हुआ हुआ है हम और झी रहिव है जितनी कामना नहीं कियोंगे उतसे जादे गाउंग विकास हो गया मेरे, केवल मोदी जी की ही देने अथी हो गया, और यहां पे पहले भी लोग यहां पे मंत्री उंत्री थे लिए कुछ भी नहीं हुआ, बगल के मेरे सुरंदर पटल जी थे, वो कुछ नहीं करवाया है, जै बीजेपी ने कराया, मोदी जी ने कराया, लेकिन जैयापुर गाउं के लोगों को कोई उमीद नहीं है प्रियंका गांदी से कि उनके आने के बाद कोई भी असर कॉंग्रेस पे पड़ेगा, और ना ही कोई बुरा असर बीजेपी पे पड़ेगा, लिहाजा लोगों का मान